प्रदेश के मुख्य मंत्री जयराम ठाकुर अपने सहयोगी मंत्रियों के साथ स्वर्ग्य शांसद राम चरूप सर्मा की अंतेस्टी के बाद उनके परिवार से मिलने उनके पैठ्रिक गाम जलपेहर पहुंचे तथा शोक संत्पत परिजनों से मिलकर अपनी समवेदनाई ब कर ईश्वर से लिवंगत आत्मा की शांती और परिजनों को इस दूख को सहने की शक्ति प्रापत करने के लिए प्रात्ना की हम सब लोंग के लिए बहुत बड़ा सब्मा है पार्टी के साथ ही वर्शु से साथ काम कर रहे और समाज के लिए समर्पित इस भाव के साथ काम क करने वादे अपने रामसु थी मंदी लोकसाबाक शेतर से दो बार सांसर के रूप में और सबसे बड़े अंतर से आज तक जीतने वाले रामसु वो हमारे बीच में नहीं रहे सुचना मिली विश्वास नहीं हुआ लेकिन जब बाकी लोगों से और लोगों से बाकी थूँ तो कहा कि ये सद्ध्य है इसे सविकार करो कि रामसु जी का पार्टी के अंदर अलग स्थान था कारेकरता के नाते सहचता असरलता लोग से मिलन मिलना मिलन सार्फ को करके काम करना और अपने क्षेत्र के लोग सबाक्षेत्र के मश्रूं को हमेशा उठाना त्राइन करना पत्तर लिखना फिर इसके बाद उसका फालोग करना ऐसा उनका सवभाव कार्यकरता कर दे इसा करता करना और राम शुरूब जी के जो स्वप्वन को साकार करने के लिए हम सब लोग काम करें माचल प्रदेश में जहां आप इस मंधी दोक सब अक्षेतर के अगराम बात कहें जिन मुद्दों को लेकर हमेशा वो सक्री होकर अपनी बात कहते रहें उन मुद्दों को लेकर किया आने दर्द है जांट उस जांट की प्रक्रिया वहां पर चली होगी इस से ज्यादा भी तक उसमें कुछ कहना उचित नहीं है देखिए यह सारा विशह जो है परिवार के सभी सदस्यों से बातकित करने के बाद ही सारे विशह में कुछ सोचा जाज़ता लेकिन उसके वाव्यूद कि जो गटना हुई है गटना के मामले में मामला दर्थ है और उसमें इन्वेस्टिगेशन की प्रॉसेश तर आपकी अपनी भी जांट अजेंसियां से जांट करवाएंगे माचल अभी देखिए मैं परिवार के लोगों से बात ही करता हूं तरह यहरा रहे हैं लोग जो गि इंदर नगे से कैलास की रिपोर्ट